नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शिखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel ShikharStudyPoint पर। दोस्तों, आज की ये वीडियो आपके लिए बहुत खास है। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि कनिष्ठ सहायक की टाइपिंग किस तरह से होती है। जिन लोगों का एग्ज़ाम निकला हुआ है, उनकी टाइपिंग बची हुई है, वो लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें। इसके अलावा जिन लोगों ने अभी 746 जो कनिष्ठ सहायक के पद आए हुए हैं उनका फॉर्म भरा होगा, वो लोग इस वीडियो को ज़रूर देखें। लगभग 1,20,000 लोगों ने इस फॉर्म को भरा है और इसका एग्ज़ाम दोस्तों बहुत जल्दी आयोजित होगा। उसके बाद 4 गुना अभ्यर्थियों को वहाँ पर टाइपिंग के लिए बुलाया जाता है। 4 गुना अभ्यर्थी टाइपिंग के लिए बुलाए जाते हैं। इसमें जो आपको मैं दिखाऊंगा दोस्तों, जो इससे पहले कनिष्ठ सहायक का एग्ज़ाम हुआ था उसकी टाइपिंग हुई थी 16 मार्च 2019, मतलब मार्च में हुई थी, अलग अलग दिन बुलाया गया था। वो सब आपको दिखाऊंगा किस तरह से प्रिंट आउट जो टाइपिंग आप करते हैं वो आपको दिया जाता है। टाइपिंग के लिए दोस्तों अगर आप एग्ज़ाम पास कर लेते हैं, सबसे पहले एग्ज़ाम पास करना बहुत बड़ी बात है। उसके बाद आपका टाइपिंग के लिए अलग से एडमिट कार्ड आता है और फिर उसके बाद आपको टाइपिंग के लिए जाना होता है। अगर आप अभी से टाइपिंग कर रहे हैं तो दोस्तों कभी 1 घंटा, आधा घंटा, 2 घंटा अगर आप अभी से कर रहे हैं तो अच्छी बात है। अगर नहीं कर रहे हैं तो बहुत से ऐसे भी अभ्यर्थी देखे हैं जिन्होंने 1 महीने में और 20 दिन में, 15-20 दिन में भी कई लोगों ने, 15-20 दिन में तो मुश्किल है, पर बहुत से लोगों ने की हुई है, मतलब बहुत कम लोगों ने इस तरह के होते हैं, पहले से करते थे, मतलब लास्ट में उन्होंने अच्छी स्पीड अपनी बना ली थी। तो आपको इसके लिए सब कुछ बताऊंगा दोस्तों, किस तरह से वहाँ पर होता है, टाइपिंग के क्या-क्या नियम हैं। तो आपको इसके लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना होगा, तभी आप जान पाएंगे कि वहाँ पर किस तरह से होता है। दोस्तों अगर आप अभी टाइपिंग नहीं सीख रहे हैं तो आप जब आप एग्ज़ाम दे देंगे तो उसके बाद जब आप रिजल्ट आने के जो आपको टाइम मिलता है रिजल्ट आने तक, या फिर उसके बाद भी 1-2 महीने का टाइम मिलता है, तो आप उस बीच में भी सीख सकते हैं। तो बहुत से लोग अभी से कर रहे होंगे और बहुत से लोग बाद में करने की सोचेंगे, या फिर जब एग्ज़ाम निकल जाएगा कुछ लोग तभी करेंगे। तो दोस्तों ये तो आपकी मर्जी है। सबसे पहले आप एग्ज़ाम निकालने की पूरी कोशिश करें। 746 जो पद हैं उसमें 4 गुना अभ्यर्थियों को लिया जाएगा, फिर आप टाइपिंग के लिए जाएंगे। तो टाइपिंग के लिए दोस्तों आपको वहाँ पर घबराना नहीं होता है ज़्यादा। अगर आप ज़्यादा हड़बड़ाहट में इस तरह से गलतियाँ ज़्यादा होने की चांसेस रहते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि टाइपिंग के, तो ये वहाँ पर दोस्तों इस तरह से आपको मिलता है जो आप टाइपिंग किए रहते हैं। ये यहाँ पर क्वालिफाइड बताया हुआ है, इन्होंने टाइपिंग पास की हुई है, तो इस तरह से मिलता है। इसके बारे में बाद में बात करेंगे। सबसे पहले मैं आपको टाइपिंग के नियम बताता हूँ कि टाइपिंग के नियम क्या-क्या आपको किस तरह से करना है। तो ये हैं दोस्तों आपके टाइपिंग के लिए आयोग द्वारा संचालित की जाने वाली टंकण परीक्षाओं की प्रक्रिया एवं अनुदेश।
Uttarakhand अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में समय समय पर आयोजित की जाने वाली टंकण परीक्षाओं हेतु आयोग द्वारा आयोग का टंकण सॉफ्टवेयर तैयार किया गया है। आयोग में आयोजित की जाने वाली टंकण परीक्षाओं में इसी कंप्यूटर का उपयोग किया जाता है। टंकण परीक्षा में निम्नलिखित प्रक्रिया व निर्देश लागू रहेंगे। एक कमेंट आया था कि टंकण क्या होता है, तो टंकण आप लोगों को पता होगा, यानी कि टाइपिंग। सबसे पहले आपको क्या करना है, टंकण परीक्षा में एक रिक्त पद के सापेक्ष लिखित प्रतियोगी परीक्षा की श्रेष्ठता सूची में से श्रेणी व उपश्रेणीवार चार अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। ये मैंने आपको पहले बता दिया था। इसके बाद है टंकण परीक्षा कुर्ती देव जीरो दस फॉन्ट में कराई जाएगी। ये है फॉन्ट, इसमें आपको अभी आप टाइपिंग इस, इसी फॉन्ट में आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा टंकण परीक्षा में सम्मिलित होने वाले अभ्यर्थी सर्वप्रथम यह सुनिश्चित कर लें कि आयोग द्वारा उपलब्ध कराया गया कंप्यूटर का मॉनिटर, कीबोर्ड व माउस ठीक प्रकार से कार्य कर रहा है, और ये भी देख लें कि कीबोर्ड में कैप्स लॉक की ऑन तो नहीं है। तो ये आपको पहले वहाँ पर चेक करना होता है कि सब ठीक है कि नहीं करके। उसके बाद टंकण परीक्षा करने से पूर्व अभ्यर्थियों को दो मिनट का ट्रायल डेमो आयोग के सॉफ्टवेयर पर दिया जाएगा, जिससे अभ्यर्थी सॉफ्टवेयर से परिचित हो सके। डेमो देने के लिए दो मिनट के उपरांत कंप्यूटर में दो बटन प्रदर्शित होंगे, एक ट्राई डेमो अगेन और दूसरा सबमिट। यदि आप अब, यदि अभ्यर्थी अपने डेमो से संतुष्ट नहीं है तो ट्राई डेमो अगेन के बटन पर पुनः क्लिक करके आप डेमो दे सकते हैं। डेमो से संतुष्ट होने के उपरांत सबमिट का बटन क्लिक करेगा। आपको वहाँ पर अगर आप खुश हैं तो आप सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद जिससे डेमो की प्रिंट प्रति पर हस्ताक्षर करने के उपरांत ही टंकण परीक्षा प्रारंभ कर सकेगा। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है, कंप्यूटर स्क्रीन के बाईं ओर जैसे विषय वस्तु होगी वैसे ही दाईं ओर अभ्यर्थी द्वारा टंकित की जानी है। जो शब्द लिखे जाएंगे वे शब्द बाईं ओर विषय वस्तु में हाईलाइट होते जाएंगे, जिससे अभ्यर्थी को स्पष्ट होगा कि वो कहाँ तक टाइपिंग कार्य कर चुका है। तो ये आप जब टाइपिंग प्रैक्टिस करते हैं तो आपको ये तब भी देखने को मिलता है। इसके अलावा सॉफ्टवेयर पर अभ्यर्थी द्वारा प्रत्येक गलत कुंजी पर एक्स का चिन्ह दर्शित होगा। अभी मैं आपको पूरा दिखाऊंगा, आप वहाँ पर देखेंगे। एक्स का चिन्ह आने पर अभ्यर्थी बैक स्पेस कुंजी द्वारा एक्स चिन्ह मिटाकर सही अक्षर टंकित कर त्रुटि सुधार सकता है। यानी आपने कुछ गलत दबा दिया तो आप बैक स्पेस करके आप सुधार सकते हैं, या स्पेस बार की से आगे बढ़कर अगला अक्षर टंकित कर सकता है। अभ्यर्थी को टंकण परीक्षा के दौरान किसी भी फंक्शन की इसका इस्तेमाल आपको नहीं करना होता है। कंट्रोल plus F four, control plus E S C, control plus alt plus delete, इसका इस्तेमाल आप नहीं कर सकते। Alt plus F four, alt plus space आदि के अनुप्रयोग पर प्रतिबंध रहेगा। यदि अभ्यर्थी उपरोक्त वर्जित की का प्रयोग करता है अथवा जानबूझकर कंप्यूटर के साथ छेड़छाड़ करता है तो ऐसे अभ्यर्थी का अभ्यर्थन निरस्त कर दिया जाएगा। तो ये आपको वहाँ पर नहीं करना है। अगर आप ऑनलाइन एग्ज़ाम देते हैं तो आपको वहाँ पर कीबोर्ड को भी टच करने नहीं दिया जाता, आपको सिर्फ माउस से ही सब कुछ करना होता है। तो आप ये भली भांति जानते होंगे। अभ्यर्थी द्वारा टंकित किए गए कुल कुंजी दबाव टोटल की डिप्रेशन की पाँच परसेंट तक अशुद्धियाँ स्वीकार्य, अर्थात उन्हें संज्ञान में नहीं लिया जाएगा। परंतु पाँच प्रतिशत से अधिक अशुद्धियाँ होने पर एक गलत कुंजी दबाव के सापेक्ष पाँच सही कुंजी दबाव की डिप्रेशन दंड स्वरूप काटे जाएंगे। तत्पश्चात उसकी कुंजी दबाव की डिप्रेशन प्रति घंटा के डी पी एच निकाली जाएगी। इसके अलावा सॉफ्टवेयर सही स्पेस बार को कुंजी दबाव की गणना में सम्मिलित करेगा तथा गलत स्पेस बार को ऋणात्मक कुंजी दबाव की गणना करेगा। इसके अलावा टंकण परीक्षा का निर्धारित समय दस मिनट होगा, यानी कि आपकी जो टाइपिंग होगी वो दस मिनट की होगी। निर्धारित समय दस मिनट पश्चात सॉफ्टवेयर स्वतः ही बंद हो जाएगा। ये तो अपने आप ही होगा, जब आप टाइपिंग प्रैक्टिस करेंगे ये तब भी अपने आप ही बंद हो जाएगा। हिंदी टंकण परीक्षा के लिए अभ्यर्थी को न्यूनतम अहर टंकण की गति चार हज़ार के डी पी एच प्राप्त करनी अनिवार्य है। ये भी आपको मैं दिखाऊंगा। अभ्यर्थी को उसके द्वारा टंकित विषय वस्तु की एक प्रति दी जाएगी, तो ये मैंने आपको बताया था। दूसरी प्रति अभ्यर्थी के द्वारा हस्ताक्षर करवाकर आयोग अपने पास परिणाम सुरक्षित रखेगा। अभ्यर्थियों को टंकण परीक्षा में अहर अनर्ह यानी कि क्वालिफाइड नॉट क्वालिफाइड होने की सूचना इसी प्रति में उपलब्ध होगी। ये भी आपको दिखाऊंगा अभी। लिखित परीक्षा की श्रेष्ठता के आधार पर टंकण परीक्षा में अहर अभ्यर्थियों को अभिलेख सत्यापन हेतु बुलाया जाएगा। तो कुल मिला के है कि लिखित परीक्षा में टाइपिंग में दोस्तों बाहर कितने लोग होते हैं, बहुत कम चांस है कि बहुत ही कम, मतलब कि एक दो परसेंट लोग भी बाहर नहीं होते हैं। तो जो मेरिट बनेगी वो आपकी यहाँ पर दिया हुआ कि लिखित परीक्षा के आधार पर ही आपकी मेरिट बनेगी। आपने टाइपिंग कितनी अच्छी कर ली हो, आपको पास करना ज़रूरी है। अगर आपके रिटर्न में ज़्यादा मार्क्स हैं तभी आपका चयन होगा। अगर कोई अभ्यर्थी बाईस साल का है, कोई छब्बीस साल का है, चौबीस साल का है, तो जो ज़्यादा एज वाला है उसको पहले वरीयता दी जाएगी, और अगर आपके अंक समान होते हैं तो। परीक्षा केंद्र में उपस्थित अभ्यर्थी की बायोमेट्रिक उपस्थिति ली जाएगी। इसके बाद यहाँ पर दिया हुआ टंकण परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों का अभिलेख सत्यापन की प्रक्रिया के दौरान पुनः बायोमेट्रिक उपस्थिति से अभ्यर्थी का सत्यापन किया जाएगा। अभिलेख सत्यापन में बायोमेट्रिक उपस्थिति में छद्म अभ्यर्थी के टंकण परीक्षा में सम्मिलित होने पर संबंधितों के विरुद्ध मुकदमा दर्ज कराया जाएगा। इसके अलावा वहाँ पर सीसीटीवी कैमरा लगे होंगे, आपको ये सब ध्यान रखना है, अनुशासन से आपको वहाँ पर रहना है। इसके अलावा परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थी को अपने साथ प्रवेश पत्र, पहचान पत्र, आधार कार्ड, एक वर्तमान रंगीन फोटो, पासपोर्ट साइज लाना अनिवार्य है। इसके अलावा मोबाइल फ़ोन नहीं ले जाना है, पेजर, पेन ड्राइव, अन्य इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस ये आपको वहाँ पर नहीं ले जाने। तो अपने साथ आप पहचान पत्र और प्रवेश पत्र यानी कि एडमिट कार्ड ये आप और रंगीन पासपोर्ट फोटो फोटो ये ज़रूर लेके आप जाएँ। तो अब आपको दिखाता हूँ कि वहाँ पर किस तरह से आपको छाया प्रति दी जाती है। तो ये है दोस्तों, इस तरह से आपका यहाँ पर अनुक्रमांक रहेगा, टंकण आशुलिपिक परीक्षा क्रम। तो वहाँ पर लगभग एक बैच में लगभग तीस, चालीस या पचास लोगों को, अभ्यर्थियों को टाइपिंग के लिए बुलाया जाता है। इससे पिछली बार ये टाइपिंग हुई थी सोलह तीन दो हज़ार उन्नीस को, यानी कि इससे पहले जो भर्ती आई थी उसकी पिछली बार टाइपिंग हुई थी और उसके बाद अभी ये नई भर्ती आई हुई सात सौ छियालीस वाली। तो परीक्षा तो दस, परीक्षा का समय दस बजे से था, तो ये आप देख सकते हैं आपका भी। और ये हुआ था परीक्षा केंद्र DD college Dehradun cantt RO road, ये यहाँ पर हुआ था देहरादून में। अब आपको दिखाता हूँ कि ये टाइपिंग इस तरह से इन्होंने ये टाइपिंग की हुई है। यहाँ पर इनका रोल नंबर है, यहाँ पर नाम और एग्जाम सेंटर ये दिया हुआ है, सीरियल नंबर इनका चार सौ नौ था और डेट ऑफ एग्जाम सोलह मार्च दो हज़ार उन्नीस को, यानी कि इससे पहले। टंकण परीक्षा पोस्ट कोड ये उस टाइम आए हुए थे। और यहाँ पर दिया हुआ है रिक्वायर्ड क्वालिफाइंग स्पीड चार हज़ार के डी पी एच यानी की डिप्रेशन। और अब आप इनका आप देख सकते हैं टोटल की फास्ट प्रेस्ड तेरह सौ साठ, इनकरेक्ट की एक सौ छियासठ और नेट स्पीड इन्होंने बावन सौ बीस और चार हज़ार थी और इससे इन्होंने लगभग इतना ज़्यादा किया हुआ है। करेक्ट की ग्यारह सौ तिरानबे और टाइपिंग ड्यूरेशन दस मिनट की होगी, ये आपको मैंने बताया था। रिजल्ट क्वालिफाइड, ये वहाँ पर टाइपिंग में क्वालिफाई हो गए थे। तो ये आपने देखा होगा चार हज़ार की डिप्रेशन और इतनी ज़्यादा की हुई है। ये तेरह सौ साठ इन्होंने टोटल की थी, छियासठ गलत हो गए तो एक सौ छियासठ गलत हो गए तो करेक्ट इनके ग्यारह सौ चौरानबे ही थे, तब भी ये पास हो गए थे। जैसा मैंने उसमें बता, आयोग ने जो निर्देश दिए थे गलत पर आप जब गलत टाइप करेंगे तो वहाँ पर एक्स आपको दिखाई देगा। तो ये जो ये सब एक्स है यहाँ पर सब गलत टाइप किया हुआ है, ये आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पर अभ्यर्थी के सिग्नेचर है और ये उनके सिग्नेचर है, तो ये आप देख सकते हैं। इस तरह से ही आपको, तो इस तरह से ही आपको वहाँ पर ये मिलेगा। तो ये जब दूसरा युद्ध, विश्व युद्ध, जब दूसरा युद्ध समाप्त हुआ तो ये वहाँ पर इस तरह से इस, इस तरह से ही वहाँ पर दिया हुआ था। तो इतनी गलती की हुई है आप लोग देख सकते हैं, इतना ज़्यादा भी नहीं डरा आप, आप देख सकते हैं यहाँ पर एक्स जितने सब बने हुए हैं। तो आप कोशिश करना कि गलतियाँ कम से कम करें आप लोग और अभी से टाइपिंग पर ध्यान दे सकते हैं। इसके अलावा फिर उसके बाद आपको प्रेफरेंस भरनी होती है।
तो ये है, आप देख सकते हैं आपका रोल नंबर ये सब यहाँ पर दिया हुआ है, ये आप देख सकते हैं। तो ये है दोस्तों आपको प्रेफरेंस उस समय कनिष्ठ सहायक कंप्यूटर ऑपरेटर, संग्रह एमिन और उस समय भंडारपाल की भी थी, जिनके अच्छे मार्क्स होते हैं उनका भंडारपाल में हो जाता है। उसके अलावा आप अपनी मर्जी से वहाँ पर दे सकते हैं प्रेफरेंस आपको किस तरह से देनी है, एक दो तीन चार। ये आपको तब देनी होती है जब आप टाइपिंग पास कर लेंगे, जब आप जब आपके टाइपिंग में इस तरह से क्वालिफाइड लिखा आ जाएगा। अगर डिस्क्वालीफाई लिख दिया तो आप इस प्रेफरेंस नहीं दे पाएंगे। तो पहले आपको एक टाइपिंग क्वालिफाई करना होगा, तब आप प्रिपरेशन दे पाएंगे। तो ये था आज का वीडियो दोस्तों। अगर आपके मन में कोई भी इसके अलावा कोई सवाल है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिए, उनका मैं जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो thank you friend, thank you so much. अच्छे से तैयारी करते रहें, अभी ज़्यादा समय नहीं बचा है, कभी भी हालात सामान्य होने पर एग्ज़ाम डेट आ सकती है, तो उसके बाद आपका एग्ज़ाम होगा, फिर आप टाइपिंग के लिए जाएंगे। तो thank you friend, thank you so much.